हलो दोस्तों, वेलकम टू बिहार सिवलिक्यान, मैं हूँ अलोक सिंग, तो देखिए, जो पैस्टाटवी BPSC मेंस का प्रेपरेशन कर रहे हैं, यानि कि आपका एक्जाम का डेट भी फिक्स्ट हो चुका है कि 20 अक्टूबर से लिया जाएगा, जी बिल्कुल आपका डेट ब यानि कि लगवग एक महिना से जादे लगवग 36 से 37 एडिटोरियल हम करेंगे पूरे आपके एक्जाम तक, और यह आपको एक्जाम में लिखने में काफी अच्छा कासा बेनिफिट देगा, बस आप डेली 15 से 20 मेट का यह वीडियो होगा, आप डेली इसको बस देख लिया करना, और आप जो प्रैक्टिस जिस तरह से कर रहे हो अपना रैटिंग प्रैक्टिस वह उस तरह से आप करते रहे ना, आपको उसमें कोई चैन्जर लाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप आप आपका जो एक्जाम है, बहुत ही नजदीख है, ठीक है, तो यहां से यह एक हिंदी निउस्वेपर है ठीक है तो ओवियसली यह जो एडिटोरियल होगा हिंदी मेडियम के स्टुडेंट्स के लिए बेनिफिट होगा जादा वैसे इंग्लिस मेडियम स्टुडेंट्स भी इसको देख सकते हैं कोई इसू नहीं है लेकिन यह हिंदी मेडियम पूर्व परधान मंत्री नहरू की दिन इसी तरह से हर दिन एक टॉपिक का मैं एडिटोरियल लाओंगा ठीक है और वह अच्छा कासा इसमें डिसकसन करेंगे 15-20 मिनिट में और वह आपके लिए पेनिफिसियल होगा तो आज की एडिटोरियल में क्या है कि जो परधान मंत समस्या है वो बढ़ा अधरवाई यह जो समस्या था वो नहीं बढ़ता ठीक है अब एडिटोरियल देखिए यहां से एडिटोरियल सुरू होता है तो यहां देखिए 1962 के बाद लदा की पहाड़ियों पर यूध के बादल एक बार फिर घुमर्णने लगे हैं इसका एक कार तो यहां पर देखिए कि यहां पर कहा जा रहा है कि जो हमारा हमारा चीन का जो क्या निती है किसके कारण जो है बॉर्डर पर इतने ज़्यादे कॉन्फिलेक्ट हो रहा है इतने ज्यादा टेंसन बढ़ा हुआ है तो चीन का पहला है कि विस्तारवादी निती ठीक है पहला विस्तारवादी नीती है पहला दूसरा क्या है दूसरा यहां पर यह बताए गया है कि लिडर्शिप नत्रित्व जो हमारा नत्रित्व रहा है पहले से वो बहुत ही खराब रहा है ठीक है उनकी बहुत ही जो है बहुत भूल कर चुके हैं उसके कारण यह दो प्रॉब्लम यह समस्या जो हो रही है वो है ठीक है उसी के कारण इसमें बताया गया है कि द्रिष्टी तीबत को स्वायत्ता सासी बफर राज्य बनाए रखना ब्रिटिस सासन की निती थी और उसी द्रिष्टी से उसने 1914 कातरी पच्छिय सीमा समझावता किया था जिसे मैक मोहन लाइन के नाम साफ चाहताएं करता है कि जो ब्रिठिस था वह चाहता था कि अभी जो तीबत थो पता है यह वो चीन के कभजये में है लेकिं तीबत कभी विंग दोकर साथ म parishion के साथ नहीं भारत के बीच का बार्डे लाइन है देुक्ष आज भी मैखमुहिं लाइन को नहीं मानता है ठीक है चीन में अक्टूबर 1949 29-1-49 और 1997 में चेन ऑर установ daar और 1950 में चीनी था कि पहली बात कि जो चीन था वो उत्तर कोरिया से यूध में लड़ा लगा हुआ था अगर हमारे और यह बॉर्डर पर भी कंफ्लिक्ट जारी रखा था लेकिन अगर हमारा देश का जो बॉर्डर था वहां पर अगर जवाहला नेरुजी अपनी सेनाएं भेजते वहां उस सायद वह चीजें बस जाती जैसे मैं आपको अभी पूरा मैप दिखाऊंगा जिससे आपको सारा कुछ क्लियर हो जाएगा यहां पर लिखा गया है कि ब्रिगेडियर दलवी अपनी पुष्टक हिमाले ब्लंडर यह नाम याद रखिएगा यह किताब का नाम है तो इस किता हिमाले ब्लंडर नाम का यह जो पुष्टक है इसको लिखा था उस वक्त के ब्रिगेडियर दलवी ने वो कहते थें कि अक्टूबर 1950 की बात है एक दिन अचानक जनरल लेंटेन उद्गिन होकर लेक्चर हॉल में आये और कहा तुम्हारे नेताओं की अकर्मन नेता के कारण चीन ने भारत के उत्तर में आज एक बड़ा दरवाजा खोल दिया है तुम्हारी मुस्किले कितनी बढ़ जाएंगी इसका तुम्हें अंदाजा ही नहीं पत्तब कि जो सोलजर हैं ब्रिगेडियर दलवी सहाव हैं उनको ऐसा कहा गया ठीक है कि उनकी जो नेता है याने जो पूरा पहले बताता हूं मैप यहां देखिए पहले इस मैप को पहले आप देखिए बढ़िया से यह पूरा जो डिस्प्यूटेड रीजन है जो तीपस है पहले यहां पर देख सकते हैं आचर पर्देश में यहां यह वाला पाट है ठीक फिर यहां पर अक्साइड चीन य यह उत्रा खड़ में भी डिस्प्यूटेड रीजन बताता है फिर कुछ दिन में पहले यह तो भुटान से भी डिस्प्यूटेड रीजन बताने लगा था ठीक है तो यह इस तरह है और इसको मैं अब आपको जम्मू कस्मीर पे आप हम आते हैं बैसिकली फोकस करते हैं तो कि ठीक है यह अकसाई चीन इतना दूर यह हो गया यह चीन के कबजे में है ठीक है और यह सब बताए गया है जवाहला नेहरू की वज़़े से ही यह हुआ था और वो चाहते तो ऐसा नहीं हो था फिर बाद में यह भी हो गया है फिर जो पाकिस्तान अक्पाइड कस्मीर है और यह यहां पर अब्ट उसी है और यह वाला लाइन यह यहां तक यह इंदर पाकिस्तान उक्बट काशमी using आजाध प्हांस नहीं कर दाएया यहां फे तो यह सारा जो है फॉर साधन में में है और ये पुरा चीन कभजे में और ये थोड़ा सा भी ये भी जो है दिया गया था पाकिस्तान कोई कभजा था ये फिर इसको लीज पे चीन ने ले लिया था 1963 में ठीक है तो ऐसा हुआ था तो ये जो दर्वाजा ये बना दिया ये जो यहाँ पे आप देख रहे हो और फिर और इसके बाद जो तीबत का जो है आपको भी पता होगा तीबत को चीन ने कभजा कर लिया है अधरवाज तीबत अकेला रहना चाहता था तो वो सब बताया गया है कि ये क्यों हुआ ये विकाज आफ जवाहालाल नहरू अगर वो चाहते तो इ यह तो ऐसे ही यहाँ पर कुछ उगता नहीं है यहाँ पर कुछ उपर खेती वैती कुछ होगा नहीं इसलिए इसमें कभजा भी कर लेता है तो क्या बेनफिट होता है यह जवाला नहरू का सोचता लेकिन यह स्टेट जीकली देखिए कितना इंपोर्टेंट जगह आ गया ह और आज इसी के वज़ा से किया कर्फिलिक्ष फिलिक्सन हो रही है आज जो Much समस्या हो रहा है इसी वज़ा से हो रहा है है यह अधे ह dal्र कि यह मानना कि भारा सरकार को अक्साइज चिन में बन रही सड़क की जानकारी नहीं थी स्विकार लेकिन भारत सरकार को पता भी था, लेकिन भारत सरकार कुछ नहीं कर रही थी, उस वक्त यह सिचुएसन था, सीमा छेतरों के हालात की इंट्रिजियेंस रिपोर्ट समानता परधान मंतरी को परिसित होती है, अक्साई चिन में बन रही सड़क की फोटो और रिपोर्ट को प्रस्तूत ना की गई हो यह असंभव है, लेकिन नहरू के लिए अक्साई चीन ऐसा पत्थरीला इलाका था, जहां घास का तिनका तक नहीं उगता, जब चीन चिकोरिया युद में फंसा था, उस समय उसे भारत की ओर से अक्साई चीन छोड़ देने की एक चेतावनी भ दहा जाता है कि नहरू चीन को साथ लेकर एसिया फोर एसियंस अर्थात एसिया वालों के लिए जैसा दिव सपना दिवास्वापने देख रहे थे, इस दिवास्वापने के चलते चीन का दुस्ट्री करन हमारी नीती बन गई, उस संतावन में उस सड़क का उधगाटन हु तो हमारे नेतरित्व ने भी चकीत होने का ड्रामा किया, जब उस सड़क का उधगाटन हो गया, तो यहां पर लोग चकीत हो रहे गरे, कैसे सड़क बन सकती है, जबकि सबको पता था फिर भी, तो फिर हमारे नेतरित्व द्वारा तिवद को स्वाइता शाशी राजी के अ अबजा कर लिया तो भारत ने कुछ नहीं बोला ठीक है यही प्रॉब्लम भारत ने इस पर आपत्ती नहीं जनाई भारत ने यह मान लिया कि तीबत चीन का ही पाठ है ताकि चीन हमसे गुशा नहीं हो जाए तो ऐसा कर दिया यही सब सिच्वेशन आते गए ताकि और उसका मन और रच चाहता तो उस वक्त आराम से तीबत को बचा सकता था चीन के कभजिन से जाने में लेकिन नहीं बताया एक और तीबत तक चीन का बॉंडरी होता अगर तीबत नहीं हुटा तो चीन का बॉंडरी तो इधर होता हमारा जो अश्यूहांट अहों ग्राद हे नेश पर भुगतना पड़ रहा है इस तरह जो भारत तिबत सिमा थी वो भारत चिन सिमा हो गई देखिए मैंने जो आपको बताया एक अध्यान के नुसार सांती पूर्ण तिबती भी चुओं और लामाओं सहीत करीब एक लाख आठ हजार तीबती मारे गए एक लाख आठ हजार लोग को मार दिया चिन ने उसको करीब करने के लिए वो लोग विद्रोह कर रहे थे थे खाजार मोनेश्ट्री धवस्त कर दी गए गए मोनेश्ट्री होता है यह मठ है मोनेश्ट्री का यहां बहुत विच्च्छू यह सब रहते हैं 1962 का यूद 20 अक्टूबर को परम होता ह इसके पहले 3 अक्टूबर को चीन से थगला रीज खाली कराने के मुद्दे पर जनरल थापर ने से नहरू कहते हैं कि हमारी इस करवाई पर चीन कोई प्रतिकिरिया नहीं है। पाकिस्तान अमेर्की खेमे में सामीर हो गया। 1969 के बाद परस्तितियां हमें बड़ी तेजी से दो मोर्चों पर यूद की जिसा में ले जा रही थी। पर हम सपनों में थे। ऐसे हालात के बावजूद नहरू राष्टिय सुरच्छा को हासिये पर छोड़ बिश्व शान्ति की मरिग मरिचिका के पीछे दोर रहे थे। मतलब डेहरू जी अपना जो बाडर डिस्प्यूट है वो नहीं ठीक कर रहे थे। चीन से जो हमारा चीन जो हमारा सरा बाडर हड़कते जा रहा था हमारा जो जमीन था उसको ठीक नहीं कर रहे थे। उनका था कि बिश्व शान्ति हम बनाकर रखेंगे पीस मेंटेन करके रखेंगे पुरा उनका यही सफना चल रहा थे। उसी तरह से उनका जो शांति करने का प्रोबल्म था वो सांति यहां से कर सकते थे। वो अपने बॉर्डर से कर सकते थे सांती लेकिन वो धूंड रहे थे कि हम बिश्व में पुरे सांती फैला रहे हैं ठीक है तो यह सब गलती कर रहे थे हमारे जो फ़र्ष परधान मंत्री थे जबाहरलाल नहरू बिश्व यूद में बरबाद हो गए देश जापान जर्मनी फ्रांस प्राण पंड से विकास में लग गए थे और हम आदर्सवादी गुट निर्पेश निती को लेकर मुग्द थे अब जब अलायंस करने की बात आई तो हम तो बीच में होगे कि ना हम रसिया के साथ जाएंगे ना अमेरिका के साथ जाएंगे हम गुट निर्पेश म लोग साथ मिलके और हम बीच में इसे रह गए तो हमारा विकास नहीं हुआ 1962 की पराजय के बाद हम अकेले पड़ गया 1962 में चिन ने हमें हरा दिया था हमारी और से एक भी देश नहीं बोला गुट निर्पेश्टा की असलियत सामने आ गई दलाई लामा अपनी पुस्तक फ इसका नाम याद रखेगा दलाई लामा का या पुष्ता के फृड़म इन एकजाइल उन्होंने भी बोला कि बाद नेरु जी इस बात को स्विकार किये थे कि हमने ये प्रॉब्लम खड़ा कर दिया है पिर है कि एक बड़ी समस्याथ हैं अहिंसक विचारधारा समस्याओं क के विकल्ब के बावजूद कस्मीर विवाद को अनिस्तियारित रखकर हमने स्वेम दो मोर्चे बना लिये थे चाहे कस्मीर समस्या हो या चीन तिबद की समस्या या नहरू की नितिगत पचगात का परणाम है तो दोनों तरफ आपने देखा भी पाकिस्तान कहां तक हड़प लिया था और चीन कहां तक हड़प लिया है यह दोनों जो हुआ पाकिस्तान का हड़पना और चीन का यह जो हड़पना यह दोनों क्यों हुआ क्योंकि जो नहरू जी की पॉलिसी थी उसके कारण की जो खराब नेति चल रही थी उसी के कारण यह सारा संभव हुआ बनती यदि पूर्व की ब्रिटिस सासन की तिपद संबंदी नितियों और सीत युद के दौर की जमीनी सत्ता सकती के समिकर्णों को संतुलित करते हुए राष्ट हित के लक्ष को प्राथ मिक्ता दी गई होती ऐसा ना करने के घातक परिनाम हुए परिया 1962 नहीं है आज के बा आए बारते सेना द्वारा उन्टी तीस अगस्त को पता होगा उन्टीस तिस अगस्त को ब्लैक। टॉप को कभजा कर लिया था चीन सिमा पर 50,000 सिनाय मिसाइले रोकेट टैंग बढ़ा रहा है चीन प्रतिया करमन पर भारतिय प्रतिक्रिया चुशुल शेक्टर में अस्थानिय युद्ध में बदल सकती है तो चीन जो है एक तरह से आपने देखा कि 5 पॉइंट उसने बताया भी है ठीक है हमने आपको आ अच्छर यह हो जाए लेकिन चीन जो है वह अपना रवाईया छोड़ेगा नहीं और यह सब क्यों हुआ पूरी की पूरी घटना क्यों हो रही आज आज हम जो बॉर्डर डिस्प्यूट यह जहेल रहे हैं इधर इधर पाकिस्तान से और इधर चाइना से क्यों जहेल रहे ह अगर वो उस वक्त इस चीज़ को माने होते कि नहीं जो अक्साई चीन है वो इंपोर्टेंट पार्ट है हमारा तो आज का यह सिच्वेसन नहीं होता ठीक है और उन्हीं की निती में यह भी हुआ कि पाकिस्तान यह इस जगह को अकुपाई करने में काम्याब रहा तो इस जो आज का यह था पुरा एडिटोरियल यह इसी चीज़ पर बताता है पुरा हिस्टोरिकल इंपोर्टेंस है इसका पुरा कैसे कैसे यह चीज़े हुई और कौन सी बुक में लिखी गई है कौन से ब्रिगेडियर थे उन सब के बारे में हमने आपको आज के इसी वीडियो में डिसकस किया है तो ऐसे हम डेली एक-एक टॉपिक पे सिर्फ एक ही टॉपिक रहेगा आप बढ़िया से इसमें समझ पाओगे चीजे जान पाओगे ठीक तो आप उसको जरूर सेर कर दिजेगा जाकि आपको यह रहेगा यह हमारा एक रिक्वेस्ट आपसे रहेगा बाकी पढ़ते रहिए और थाइक यू फॉर वाचिंग पिहार सिविल ग्यान से यू इन देक्ट वीडियो यह वीजचन छाओगे रह।